स्वागत है आपका आज आपके और मेरे YouTube class में, जिसमें हम क्लास 6 का पहला चैप्टर देखेंगे। पहला से लेके चौथे चैप्टर तक हम लोग वस्तुनिष्ठ प्रश्न देखेंगे, ठीक है, साइंस का, जिसमें ये रहा क्वेश्चन नंबर 1, भोजन कहाँ से प्राप्त होते हैं? <clears throat> तो इसका आंसर क्या होगा? इसमें दिया है ऑप्शन में पौधे से, मांसाहारी जानवरों से एंड शाकाहारी जानवरों से। तो इसका आंसर क्या होगा? एंड डी में दिया है ये सभी, मतलब कि भोजन कहाँ से प्राप्त होते हैं, तो हमें पौधों से भी मिलते हैं, कुछ भोजन मांसाहारी पौधों जानवरों से मिलते हैं और कुछ शाकाहारी जानवरों से भी मिलते हैं, मतलब इसमें तीनों ऑप्शन सही है। तो इसका आंसर, करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी, ये सभी। सेकंड क्वेश्चन पे चलते हैं, समस्त जीवों के भोजन का प्राथमिक स्रोत कौन है? यानी कि प्राइमरी सोर्सेज ऑफ फूड समस्त जीवों का क्या है? तो इसमें है ऑप्शन ए में पौधा, टिड्डा, हिरन, इनमें से कोई नहीं। यानी कि हम सभी को पता है कि प्राथमिक स्रोत जो होता है भोजन का वो होता है पौधा, यानी कि प्लांट्स। तो इसमें होगा option A correct answer. Number 3, पादप प्लवक कहाँ पाए जाते हैं? पादप प्लवक कहाँ पाए जाते हैं? तो ये कहाँ पाए जाते हैं? सबसे पहले हम जानेंगे पादप प्लवक जो होते हैं ये सूक्ष्म जीव होते हैं, जो सूक्ष्म पौधे होते हैं जो काफी छोटे होते हैं, जिन्हें देखने के लिए माइक्रोस्कोप की जरूरत होती है। और ये कहाँ पाए जाते हैं? समुद्र में, स्थल पर, पुराने पेड़ों पर एंड पुराने दीवारों पर। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए, समुद्र में। क्वेश्चन नंबर 4 देखेंगे, पौधों को समस्त जीव जगत का प्राथमिक स्रोत क्यों कहते हैं? यानी समस्त जितने भी जीव जगत होते हैं उसमें प्राथमिक स्रोत पौधों को ही क्यों कहते हैं? क्योंकि ये हरे होते हैं, क्योंकि ये प्रकाश संश्लेषण करते हैं, क्योंकि ये फल देते हैं, इनमें से कोई नहीं। यानी दिया है कि पौधे को समस्त जीव जगत का प्राथमिक स्रोत कहते हैं, ऐसा इसलिए कहते हैं क्योंकि ये प्रकाश संश्लेषण करते हैं, क्योंकि पौधे ही एकमात्र ऐसे प्राणी है कह सकते हैं जो अपना भोजन प्रकाश संश्लेषण की सहायता से खुद निर्माण करते हैं। इसे किसी भी जीव पे आश्रित होने की जरूरत नहीं होती। नंबर 5, चूहे कौन सी श्रेणी में आते हैं? यानी जो चूहा होता है रैट, वो कौन सी श्रेणी में आता है? ए में है शाकाहारी, बी मांसाहारी, सी सर्वाहारी, ई डी इनमें से कोई नहीं। तो हमें सबसे पहले जानना है शाकाहारी क्या है। वैसे जीव जो सिर्फ पादप या पादप से उत्पत्ति होने वाली जो भी फल फ्रूट्स होते हैं वो खाते हैं। एंड मांसाहारी जीव कौन से होते हैं? जो मांस को खाते हैं। एंड सर्वाहारी कौन से होते हैं? जो पादप उत्पादों के साथ साथ मांस, अंडे इत्यादि का सेवन करते हैं, वो होते हैं सर्वाहारी। तो इसमें से चूहा कौन सा है?
तो हम सभी को पता है कि चूहा जो है वो अनाज भी खाते हैं, इसके साथ साथ चूहा मांस का भी सेवन करते हैं, इसलिए चूहा जो है वो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा, सर्वाहारी, यानी कि ये <clears throat> मांस के साथ साथ फल सब्जी अनाज के साथ साथ ये मांस को भी खाते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिसे हमें ध्यान में रखना है। नंबर 6, भोजन के घटक को क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? पोषक, पोषक, खनिज लवण, वसा। भोजन के घटक को क्या कहते हैं? ये पोषक का डेफिनेशन है। पोषक क्या है? भोजन के घटक को क्या कहते हैं? पोषक कहते हैं। पोषक जो होते हैं वो क्या है? भोजन में पाए जाने वाला घटक है। जो पोषक 5 प्रकार के भी होते हैं जिसे हम लोग आगे देखेंगे, जैसे कि प्रोटीन, वसा, कार्बोहाइड्रेट, मिनरल्स, विटामिन्स। ये 5 प्रकार के पोषक तत्व होते हैं जो भोजन में मौजूद होते हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 7, हमारे भोजन में मुख्य कितने पोषक होते हैं? यानी कि हमारे भोजन में जितने भी पोषक तत्व पाए जाते हैं उसमें प्रमुख पोषक तत्व कितने होते हैं? तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा क्या? 5। कितने पोषक तत्व होते हैं? 5। कौन कौन? Protein, vitamins, fats, protein, vitamins, fats, minerals and carbohydrates. Proteins, vitamins, fats, minerals and carbohydrates, ये 5 प्रकार के पोषक तत्व हमारे भोजन में मौजूद होते हैं। क्वेश्चन नंबर 8, इनमें से कौन पोषक तत्व नहीं है? अब यहाँ पे ध्यान देना, अभी हमने पोषक तत्व 5 पढ़ा था। कौन? प्रोटीन, विटामिन्स, मिनरल्स, मिनरल्स जिसको हम खनिज भी कहते हैं, और इसमें दिए इसमें कौन पोषक तत्व नहीं है, नहीं कौन है? तो ऑप्शन नंबर ए क्या है? फाइबर। फाइबर जो है इसको पोषक तत्वों में सम्मिलित नहीं किया गया है, जबकि ये भोजन के लिए, हमारे पाचन के लिए, हमारे भोजन में फाइबर महत्वपूर्ण रोल भूमिका निभाता है, बट फिर भी फाइबर को हमने पोषक तत्वों में नहीं सम्मिलित किया गया है क्योंकि फाइबर जो है हमें कोई पोषण नहीं देता है। नंबर 9, विटामिन्स और मिनरल्स को क्या कहते हैं? विटामिन्स और मिनरल्स को क्या कहते हैं? ध्यान से समझना है। जो पोषक तत्व होते हैं वो 5 होते हैं, carbohydrate, protein, fat, vitamins and minerals, जिसमें कार्बोहाइड्रेट, फैट, और प्रोटीन, ये तीन जो है इनको हमारे शरीर में बहुत ज्यादा जरूरत होती है, इसलिए इसको मुख्य पोषक तत्व कहते हैं। जबकि विटामिन्स और मिनरल्स को हमारे शरीर में सूक्ष्म मात्रा में जरूरत होती है, मतलब थोड़े मात्रा में हमें विटामिन्स और मिनरल्स की जरूरत होती है हमारे शरीर को, इसलिए इसको क्या कहते हैं? सूक्ष्म पोषक तत्व कहते हैं। किसको कहते हैं? विटामिन्स और मिनरल्स को क्या कहते हैं? सूक्ष्म पोषक तत्व। तो सूक्ष्म पोषक तत्व क्या है? जिसकी जरूरत हमारे शरीर को कम मात्रा में होती है। क्वेश्चन नंबर 10 पे आएंगे। जिस पोषक तत्वों को शरीर की अधिक मात्रा में जरूरत होती है उसे क्या कहते हैं? यानी वैसे पोषक तत्व जिनकी जरूरत हमारे शरीर में सबसे ज्यादा है उसे क्या कहते हैं? मुख्य पोषक तत्व, मैक्रो न्यूट्रिएंट्स, जिसे क्या कहते हैं? मुख्य पोषक तत्व। जैसे में क्या हो जाएगा, यहाँ पे देखते हैं, जैसे में कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन, फैट, ये तीन जो है ये है मुख्य पोषक तत्व। जबकि सूक्ष्म पोषक तत्व अभी हमने पढ़ा था, सूक्ष्म पोषक तत्व कौन है? Vitamins and minerals. अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 11, पाचन के बाद पोषक तत्व को अवशोषित करने का काम कौन करता है? यानी कि जब भोजन हमारे शरीर के अंदर पाचित हो जाता है तो पाचन की अंतिम क्रिया होती है छोटी आंत में। किसमें होती है? छोटी आंत, यानी कि स्मॉल इंटेस्टाइन में पाचन की अंतिम क्रिया होती है छोटी आंत में। छोटी आंत में पाचन की अंतिम क्रिया होती है तो वहां पे क्या होते हैं, जो जितने भी प्रोटीन, विटामिन, मिनरल्स जो है ये टूट करके, जैसे कि कार्बोहाइड्रेट टूट करके क्या चीज में चेंज हो जाता है, ग्लूकोज में चेंज हो जाता है लास्टली। एंड ये जितने भी प्रोटीन, वसा, फाइबर जो भी है, नहीं फाइबर नहीं, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, विटामिन जो भी है वो टूट करके लास्ट एक अंतिम रूप में चेंज होते हैं, जिसको अवशोषित करने का काम कौन करता है? यही जल करता है। जिसको अवशोषित करने का काम कौन सा करता है? जल। और यही जल जा करके हमारे ब्लड में मिल जाता है, जो ब्लड हमारे कोशिकाओं तक, प्रत्येक सेल्स तक, क्योंकि ब्लड सर्कुलेशन हमारे शरीर में हमेशा होते रहता है, तो ये प्रत्येक सेल तक भेज देता है। और हमारे सेल के ठीक बीच में क्या होता है, यानी सेल के ठीक बीच में न्यूक्लियस, एंड इसी में एक पाया जाता है क्या, माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया जो क्या करता है, ग्लूकोज को एनर्जी में उपयोग करता है। नंबर 12, बिना पचे भोजन को शरीर से बाहर निकालने में कौन मदद करता है? यानी कि जब हम भोजन ग्रहण करते हैं तो कुछ उसमें ऐसे पदार्थ को भी हम ग्रहण कर लेते हैं जो हमारे शरीर द्वारा पाचित नहीं हो पाता है, तो उसे शरीर से बाहर निकालने की जरूरत होती है, तो उसको शरीर से बाहर निकालने में कौन मदद करता है? फाइबर, जिसको रुक्षांश भी कहते हैं, फाइबर जिसको रुक्षांश भी कहते हैं।
जो कि पोषक तत्व में फाइबर को सम्मिलित नहीं किया गया है। फाइबर को, रुक्षांश को और वाटर यानी कि जल को पोषक तत्वों में सम्मिलित नहीं किया गया है। क्वेश्चन नंबर 13, निम्न में से किसमें पोषक तत्व मौजूद नहीं होता? फैट, फाइबर, जल, बी और सी दोनों। यानी अभी हमने बताया कि किसमें पोषक तत्व मौजूद नहीं होता, तो फाइबर में और जल में ये पोषक तत्व के पार्ट नहीं है, जबकि फैट जो है वो पोषक तत्व का पार्ट है। और ये भी जानेंगे फैट भी हमें क्या करता है, तत्काल एनर्जी देने का काम करता है, और कार्बोहाइड्रेट भी एनर्जी देने का काम करता है, जिसमें कार्बोहाइड्रेट से ज्यादा एनर्जी कौन देता है? फैट। अगला चलते हैं, इसका मतलब ये नहीं हुआ कि हम फैट वाली चीजों का सेवन ज्यादा करें, तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी, बी और सी दोनों, यानी फाइबर और जल जो है वो पोषक तत्व, इनमें कोई पोषक तत्व मौजूद नहीं होता, लेकिन इसके अलावा भी ये हमारे शरीर के लिए बहुत जरूरी है। शरीर को ऊर्जा देने का काम कौन करता है? शरीर को ऊर्जा देने का काम कौन करता है? <clears throat> Protein, vitamins, minerals, carbohydrate. अभी हमने बताया कि शरीर को तत्काल ऊर्जा देने का काम कौन करता है? कार्बोहाइड्रेट और फैट्स। तो चूंकि इसमें फैट्स नहीं है, कहीं भी ऑप्शन में फैट नहीं है, तो इसका क्या होगा? कार्बोहाइड्रेट। कार्बोहाइड्रेट्स हमें क्या देता है? तत्काल एनर्जी, ऊर्जा देने का काम करता है। क्वेश्चन नंबर 15, शकरकंद में कौन सा पोषक तत्व, थोड़ा सा मिस्टेक है, कौन सा पोषक तत्व मौजूद होता है? शकरकंद यानी कि sweet potato, sweet potato में <clears throat> कौन सा पोषक तत्व मौजूद होता है? प्रोटीन, वसा, मिनरल्स, कार्बोहाइड्रेट्स। यानी कि जैसे कि आलू में, पोटैटो में क्या होता है? कार्बोहाइड्रेट्स, वैसे ही स्वीट पोटैटो में भी क्या पाया जाता है? प्रचुर मात्रा में कार्बोहाइड्रेट्स पाया जाता है, जो हमें तत्काल एनर्जी देने का भी काम करता है। क्वेश्चन नंबर 16, सबसे अधिक ऊर्जा किस पोषक तत्व से मिलती है? सबसे अधिक ऊर्जा किस पोषक तत्व से मिलती है? प्रोटीन, वसा, विटामिन्स, मिनरल्स। अभी हमने बताया है कि सबसे अधिक ऊर्जा चाहिए तो हमें क्या चीज का सेवन करना है? वसा का। और वसा क्या चीज में मिलता है? ऑयल में। तो इसका मतलब ये नहीं हुआ कि ऑयल का सेवन हम ज्यादा करें। क्वेश्चन नंबर 18, प्रोटीन का मुख्य स्रोत, प्रोटीन का मुख्य स्रोत क्या है? यानी कि हम क्या खाएंगे कि हमें सबसे अधिक मात्रा में, प्रचुर मात्रा में प्रोटीन मिले? दलहनी पौधे, मूंगफली, तिल और तेल। तो इसका आंसर क्या होगा? दलहनी पौधे, यानी जितने भी दाल हैं वो प्रोटीन का प्रमुख स्रोत है, इसलिए हमें दाल डेली खाना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 18, रोगों से हमारे शरीर की रक्षा कौन सा पोषक तत्व करता है? यानी कि कौन सा पोषक तत्व है जिसे खाएंगे तो रोगों से हमारे शरीर की रक्षा होगी? प्रोटीन, विटामिन्स, वसा, कार्बोहाइड्रेट। क्या होगा?
विटामिन जो है, यानी इसका ऑप्शन नंबर बी जो है वो करेक्ट आंसर है। यानी कि हमारे रोगों से शरीर <clears throat> लड़ता है कौन से विटामिन के कारण, सॉरी किसके कारण, तो विटामिन के कारण, जो जिसको हम रोग प्रतिरोधक क्षमता भी कहते हैं। रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने का काम कौन करता है? विटामिन्स करता है। इसीलिए जब कोरोना का समय आया था उस समय हम लोग कहते थे कि विटामिन्स का सेवन ज्यादा करें। कौन सी विटामिन कई प्रकार के होते हैं? कौन से विटामिन कई प्रकार के होते हैं? Vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D. तो विटामिन को इसका करेक्ट आंसर होगा विटामिन बी। विटामिन बी जो होता है वो कई प्रकार का होता है, जैसे आपने सुना होगा विटामिन B1, vitamin B2। तो ये सबकी आपूर्ति के लिए यानी कि ये सबको सम्मिलित रूप से क्या कहते हैं? विटामिन बी कॉम्प्लेक्स भी कहते हैं, आपने सुना होगा विटामिन बी कॉम्प्लेक्स। अगला क्वेश्चन देखेंगे 20, विटामिन बी के सम्मिलित रूप को क्या कहते हैं? आ गया तुरंत क्वेश्चन, विटामिन बी के सम्मिलित रूप को क्या कहते हैं? तो B complex, BC complex, D complex, A complex. तो क्या कहते हैं विटामिन बी के सम्मिलित रूप को? कहते हैं विटामिन बी कॉम्प्लेक्स। तो इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। आगे देखते हैं 21, शरीर की वृद्धि के लिए किसकी जरूरत होती है? शरीर की वृद्धि के लिए किसकी जरूरत होती है? प्रोटीन की। यानी कि शरीर की लंबाई चौड़ाई बढ़ानी है, वृद्धि करनी है शरीर में, तो किसकी जरूरत होगी? प्रोटीन की। इसलिए इसी के तहत सरकार ने क्या किया है, एक नियम भी चलाया है कि गर्भवती महिलाओं को दाल दिए जाएंगे। जब बच्चे आंगनबाड़ी में जाएंगे तो उसे दाल उचित मात्रा में यानी प्रोटीन उचित मात्रा में दिया जाता है। क्यों? क्योंकि प्रोटीन जो है वो हमारे शरीर की वृद्धि करता है। और जब बच्चे की उम्र वृद्धि के लायक होती है, यानी कि जब तक बच्चा लगभग 12 से 15 साल तक रहता है उस समय उसे प्रोटीन की सबसे ज्यादा जरूरी होती है, 12 से 15 साल तक। इसलिए बच्चों को प्रोटीन की मात्रा सबसे अधिक दी जाती है क्योंकि ये शरीर की वृद्धि करता है। अगर प्रोटीन बच्चा उचित मात्रा में ना ले तो उसके शरीर की वृद्धि धीरे धीरे कम हो जाती है। क्वेश्चन नंबर 22, कौन सी विटामिन हमारे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत करता है? <clears throat> कौन सी विटामिन हमारे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत करता है? यानी रोग प्रतिरोधक क्षमता चाहिए तो कौन सी विटामिन का सेवन हमें ज्यादा करना है? तो इसका आंसर होगा विटामिन सी। विटामिन सी जो कहाँ मिलता है? आंवला में, खट्टे फलों में विटामिन सी पाया जाता है, जो रोगों से लड़ने में हमारी मदद करता है। क्वेश्चन नंबर 23, विटामिन सी का मुख्य स्रोत क्या है? आ गया तुरंत, विटामिन सी का मुख्य स्रोत क्या है? खट्टे फल। ऑप्शन ए करेक्ट होगा, खट्टे फल जो है वो विटामिन सी के प्रमुख स्रोत हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे 24, हमारी त्वचा और आंखों को स्वस्थ रखने के लिए कौन सी विटामिन की जरूरत होती है? यानी कि अगर हमें अपने त्वचा को आंखों को स्वस्थ रखना है तो किसकी जरूरत होगी? विटामिन ए की। आपको पता है विटामिन ए की कमी से कौन सी बीमारी होती है? आंखों की बीमारी होती है जिसमें रात को दिखना बंद हो जाता है। ठीक है। क्वेश्चन नंबर 25, हमारी हड्डियों को स्वस्थ रखने के लिए कौन सी विटामिन की जरूरत होती है? यानी हड्डी को स्वस्थ रखना है तो कौन सी विटामिन की जरूरत होगी? तो इसका आंसर क्या होगा? Vitamin D. Vitamin D जो है वो हमारे हड्डियों को स्वस्थ रखने को, अस्थियों को स्वस्थ रखने में मदद करता है। और विटामिन डी जो है वो सूर्य के प्रकाश से भी हमें प्राप्त होता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे 26, आरबीसी का निर्माण कौन करता है? RBC means red blood cells, red blood cells यानी लाल रक्तकण। आरबीसी का निर्माण कौन करता है? आरबीसी हमारे शरीर में पाया जाने वाला क्या है? ब्लड है। तो ये इसका निर्माण कौन करता है? आयरन। आयरन जो है वो आरबीसी के निर्माण में बहुत बड़ी भूमिका निभाता है, बहुत बड़ा रोल निभाता है। क्वेश्चन नंबर 27, हमारी हड्डियों और दांतों को कौन मजबूत करता है? हड्डी और दांत मजबूत करने का काम कौन करेगा? ऑप्शन ए है आयरन, ऑप्शन बी है फास्फोरस, ऑप्शन सी है कैल्शियम, ऑप्शन डी है बी और सी दोनों। तो हमें पता है फास्फोरस जो है वो हमारे हड्डी दांतों को मजबूत करता है एंड इसके साथ साथ कैल्शियम भी हमारे हड्डियों और दांतों को मजबूत करता है। फास्फोरस की सबसे ज्यादा प्रचुर मात्रा किसमें पाया जाता है? बनाना में, केला में। तो इसलिए आप केला अधिक मात्रा में खाएं, दूध का सेवन करें, अंडे खाएं, इससे हमें क्या मिलेगा? फास्फोरस और कैल्शियम, जो हमारे हड्डियों को और दांतों को मजबूत बनाएगा। तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि ये दोनों चाहिए ना हमें, तो इसलिए इसका आंसर क्या होगा? बी और सी दोनों। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 28, शरीर का विकास किस पोषक तत्व की कमी के कारण रुक जाता है? अभी हमने पढ़ा था कि शरीर का अगर विकास करना है तो हमें क्या चाहिए? प्रोटीन प्रचुर मात्रा में चाहिए। ठीक है, इसके साथ साथ हमें क्या चाहिए? कार्बोहाइड्रेट भी चाहिए जो हमें एनर्जी दे। अगर एनर्जी नहीं मिलेगा, सिर्फ शरीर का वृद्धि होगा तो हो ही नहीं सकता है ना, पॉसिबल ही नहीं। इसलिए हमें एनर्जी भी चाहिए और शरीर की वृद्धि के लिए प्रोटीन भी चाहिए। तो एनर्जी चाहिए तो कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन चाहिए तो शरीर का वृद्धि करना है तो प्रोटीन चाहिए। तो इसका डी ऑप्शन आंसर होगा ऑप्शन ए और बी दोनों, यानी कि हमें कार्बोहाइड्रेट भी चाहिए एंड इसके साथ साथ हमें प्रोटीन भी उचित मात्रा में चाहिए। क्वेश्चन नंबर 29, सूर्य के प्रकाश से कौन सी विटामिन की आपूर्ति होती है? अभी हमने पढ़ा था कि सूर्य का प्रकाश से कौन से विटामिन हमें मिलते हैं, तो इसका आंसर क्या होगा? Vitamin D. इसलिए हमारे बुजुर्ग कहते हैं कि हमें सूर्य के प्रकाश में थोड़ी देर समय व्यतीत करना चाहिए।
क्वेश्चन नंबर 30, लंबे समय से पोषक तत्व की कमी के कारण कौन सा रोग होता है? यानी कि लंबे समय से अगर पोषक तत्व आपके शरीर को नहीं मिल रहा है तो उससे आपको रोग हो सकते हैं, उससे क्या कहेंगे हम? तो ए में है घेंघा रोग। घेंघा रोग वैसे होता क्यों है? आयोडीन की कमी के कारण। आयोडीन की कमी के कारण घेंघा रोग होता है। बेरी बेरी रोग, अभावजन्य रोग, इनमें से कोई नहीं। यानी कि लंबे समय तक जब पोषक तत्व, किसी भी पोषक तत्व की कमी अगर आपके शरीर में लंबे समय से हो रही है, वो पोषक तत्व प्रोटीन, विटामिन, मिनरल्स कुछ भी हो सकते हैं, अगर उसका लंबे समय तक आप सेवन अच्छे से नहीं कर रहे हैं तो आपको अभावजन्य रोग हो जाएंगे। और ये अभावजन्य रोग प्रोटीन की कमी से, जिस प्रकार प्रोटीन की कमी से आपके शरीर की वृद्धि रुक जाएगी, प्रोटीन की कमी से एक बीमारी भी होती है जिसे क्वाशियोकर भी कहते हैं। एंड इसके अलावा विटामिन की कमी से बहुत सारी बीमारियां होती हैं, दंत अस्थि क्षय होने लगेगा, हड्डियां जो है वो कमजोर होने लगेंगी, यानी कि अभावजन्य रोग आपको हो जाएंगे। नंबर 31, तंतु कितने प्रकार के होते हैं? फाइबर कितने प्रकार के होते हैं? रेशे, तंतु कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के। तो इसका ऑप्शन होगा ए करेक्ट। दो प्रकार के फाइबर कौन कौन से हैं? प्लांट फाइबर एंड सेकंड है एनिमल फाइबर। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन देखेंगे 32, कपास किसका उदाहरण है? कपास यानी कि कॉटन जो है वो किसका उदाहरण है? संश्लेषित तंतु, क्या कॉटन अपने से बनाया जाता है, खुद से बनाया जाता है? पादप तंतु यानी कि पौधे से प्राप्त होता है, जंतुओं से प्राप्त होता है, या इसमें से कोई नहीं? तो कपास किसका उदाहरण है? कॉटन कहाँ से प्राप्त होता है? हम सबको पता है कॉटन का पौधा होता है, यानी कि ये क्या है? पादप तंतु है, यानी कि ये पौधे से प्राप्त होता है। अगला क्वेश्चन 33, रेशम किसका उदाहरण है? रेशम किसका उदाहरण है? प्राकृतिक तंतु का, संश्लेषित तंतु का, तकनीकी तंतु का, इनमें से कोई नहीं। तो रेशम किसका उदाहरण है? प्राकृतिक तंतु का। ये हमें प्रकृति से मिलता है। रेशम का कीट होता है जो कॉकून में रहता है और उसी में छोटे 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 से धागे नुमा रचना बनाता है, कुछ इस टाइप का, जिसे हम लोग, जिसमें क्या उसका क्या बनाते हैं हम लोग, कपड़े वगैरह बनाते हैं रेशम के। ठीक है, और एक इसमें है तकनीकी वस्त्र, तकनीकी तंतु, ये अभी नया नया आया है तकनीकी तंतु, जिसका यूज जो है वो लेबोरेटरी वगैरह में स्पेशल टाइप का कपड़ा होता है जिसको फैशन के लिए तो पहना ही नहीं जाता है, ये सिर्फ और सिर्फ <clears throat> शरीर को ढकने के लिए नहीं पहना जाता है। ये तकनीकी तंतु जो है वो लेबोरेटरी वगैरह में बहुत अधिक तापमान पे जो लोग काम करते हैं उनको एक विशेष प्रकार का कपड़ा दिया जाता है, वही होता है तकनीकी तंतु, यानी तकनीकी क्लॉथ भी कह सकते हैं उसको, technical cloth. Question number 34, PPE kit किसका उदाहरण है? पीपीई किट क्या है? पीपीई किट ये एक तकनीकी वस्त्र यानी कि टेक्निकल क्लॉथ का टेक्निकल क्लॉथ है। तो ये पीपीई किट किसका उदाहरण है? तो तकनीकी वस्त्र का। तो इसका ऑप्शन नंबर ए जो है वो करेक्ट आंसर है। पीपीई किट किसका उदाहरण है? तकनीकी वस्त्र का, जिसका यूज लेबोरेटरी में किया जाता है जब उच्च तापमान पे कोई काम करता है या फिर कोई नए संशोधन केमिकल्स वगैरह से अगर प्रयोग हो रहे हो लेबोरेटरी में, तो उसमें जो वस्त्र पहने जाते हैं वो होते हैं तकनीकी वस्त्र। या अभी कोरोना के समय में आप लोगों ने टीवी न्यूज वगैरह में देखे होंगे कि डॉक्टर एक विशेष प्रकार का कपड़ा पहन रहा था जिसे चीन से मंगाया जा रहा था, वही क्या है? तकनीकी वस्त्र, यानी वही है पीपीई किट, जिसका बाद में भारत निर्माण करना शुरू कर दिया और इसे बहुत बहुत देशों में पीपीई किट को हमारे यहाँ से डोनेट भी किया गया कि आप फिलहाल उससे लड़िए। पीपीई किट यानी कि पीपीई क्लॉथ जो है, पीपीई किट क्लॉथ जो है, इसको बनाने के लिए सरकार ने एक अधिनियम भी चलाया जिसके तहत भारत में भी अब पीपीई किट का निर्माण हो रहा है बड़े पैमाने पे। क्वेश्चन नंबर 35, निम्न कथन को पढ़ें। <clears throat> 1 में क्या है? ऊन, 2 में है कपास, 3 में है रेशम, 4 में एक्रिलिक। तो दिया है इनमें से कौन संश्लेषित रेशे हैं, यानी कि इसमें से कौन से ऐसे रेशे हैं जिनको लेबोरेटरी में बनाया जाता है, जिनको संश्लेषित किया जाता है, खुद से बनाया जाता है। तो इसका ऑप्शन है ए और 1 और 2, 1 और 2 ऊन और कपास। ऊन कपास को हम तो खुद से बनाते नहीं है। नंबर बी है 2 और 3 रेशम और एक्रिलिक। तो रेशम को तो हम खुद से नहीं बनाते हैं, एक्रिलिक जो है इसको हम बनाते हैं, लेकिन इसमें 3 भी दिया तो 3 तो है नहीं रेशम। डी में है केवल 4, यानी कि केवल 4 जो है ये होगा आपको करेक्ट आंसर, क्योंकि केवल 4 जो है वो क्या है, संश्लेषित रेशे का उदाहरण है। अगला क्वेश्चन देखेंगे 36, भारत में सबसे ज्यादा जूट की खेती कहाँ होती है? भारत में सबसे ज्यादा जूट की खेती कहाँ होती है? पश्चिम बंगाल में। इसको याद रखेंगे, ये याद रखने वाला है। क्वेश्चन नंबर 37, दीवार किसका उदाहरण है?
पहले इसको देखेंगे, पारदर्शी, पारभासी, अपारदर्शी, इनमें से कोई नहीं। पारदर्शी मतलब जिसके आर पार आसानी से देखा जा सके। फॉर एग्जाम्पल ग्लास, नॉर्मल जो ग्लास आता है उसके इस पार से उस पार हम आसानी से देख सकते हैं, तो वो होता है पारदर्शी। पारभासी क्या हुआ, जिसके इस पार से उस पार हल्का फुल्का देखा जा सके, मतलब उसका पूरा समझ में नहीं है लेकिन हाँ ये समझ में आए कि यहाँ कुछ है। जैसे अगर आप एक सादे पेपर पे आप तेल लगा देते हैं, फिर आप इस पार से उस पार देखेंगे तो आपको कुछ कुछ चीजें समझ में आएंगी, उसको हम लोग क्या कहेंगे, पारभासी। या फिर क्रस्टेड ग्लास जो होता है, जो ग्लास खुरदुरा होता है, उसके आर पार भी कुछ कुछ दिखाई देता है, वो क्या चीज का एग्जाम्पल है, पारभासी का। अपारदर्शी क्या है, जिसके इस पार से इस पार बिल्कुल देखा ही ना जा सके। फॉर एग्जाम्पल आप एक रूम में हैं तो आप दूसरे रूम की चीजों को देख सकते हैं, नहीं देख सकते हैं, तो वो क्या हो गया, अपारदर्शी। तो दिया है दीवार किसका उदाहरण, तो आप दीवार के इस पार से उस पार तो देख ही नहीं सकते हैं, तो ये क्या चीज का उदाहरण है, अपारदर्शी। और क्यों नहीं देख सकते हैं, क्योंकि जो प्रकाश किरणें हैं वो यहाँ से इधर नहीं जा रही, अगर जाती तो देख पाते, नहीं जा रही तो नहीं देख पाते। अगला क्वेश्चन है 38, जो पदार्थ पानी में पूर्णतः घुल जाए उसे क्या कहते हैं? यानी कि जो भी पदार्थ है अगर वो पानी में जाने के बाद पूर्णतः घुल जा रहा है उसको क्या कहेंगे? तो नंबर ए में है विलय, बी में है अविलय, सी में है विलयन, डी में है इनमें से कोई नहीं। नहीं, जो घुल जाता है उसको विलय कहते हैं, वो पदार्थ जो पानी में जाके घुल जाए। फॉर एग्जाम्पल चीनी, चीनी जो है वो पानी में जाकर के क्या होता है, पूर्णतः घुल जाता है, तो ये चीनी जो क्या है, विलय है। क्या चीज में विलय है, पानी में, तो इसका ऑप्शन नंबर ए होगा वो करेक्ट, यानी कि जो पानी में जाके पूर्णतः घुल जाए उसे क्या कहते हैं, विलय कहते हैं, और जो नहीं घुले वो होगा जाएगा अविलय। क्वेश्चन नंबर 39, चीनी और नींबू के घोल को क्या कहेंगे? चीनी और नींबू को आपस में मिला देते हैं तो बिल्कुल अच्छी तरीके से पूर्णतः मिल जाते हैं, तो चीनी और नींबू के घोल को क्या कहेंगे? तो इसको कहेंगे विलयन। क्या कहेंगे? विलयन। दो पदार्थों का समांग मिश्रण क्या कहलाता है? विलयन कहलाता है। ये हम लोग आगे पढ़ेंगे। दो पदार्थों का समांग मिश्रण विलयन कहलाता है, जिसको इंग्लिश में हम सॉल्यूशन भी कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 40, वह पदार्थ जिसे आसानी से संपीड़ित किया जा सके, वह पदार्थ जिसे आसानी से संपीड़ित, संपीड़ित मतलब उसको पचका के एक जगह आसानी से, पिचका करके एक जगह आसानी से किया जा सके। फॉर एग्जाम्पल स्पंज, स्पंज को आप चाहें तो उसे आसानी से एक जगह थोड़ी देर के लिए उसे जब तक फोर्स अप्लाई करेंगे, जब तक उस पर बल लगाएंगे अपना, तब तक वो एक जगह इकट्ठा रहेगा, तो वो पदार्थ कैसा होता है? तो मुलायम पदार्थ, कठोर पदार्थ, खुरदुरा पदार्थ, इनमें से कोई नहीं। हमें अच्छे से इसका तो सीधे ही समझ में आ रहा है वो कौन सा पदार्थ होगा, मुलायम पदार्थ। तो आपका क्लास यहीं तक समाप्त होता है, आगे हम लोग फिर देखेंगे।